वंदे मातरम Radio Hindustan आज रजनी लेकर आई है आपके लिए। भारतीय सेना के जनरल मनोज पांडे को पाकिस्तान में ताली और बाजवा को गाली, जाने क्यों तारीफ़ को मजबूर हुआ दुश्मन देश। भारतीय थल सेना के अध्यक्ष जनरल मनोज पांडे इन दिनों सिर्फ़ हिंदुस्तान में ही नहीं, बल्कि इन पाकिस्तान में भी छाए हुए हैं। दोनों देशों में उनके हीरो बनने की बजाय उनकी ईमानदारी है। पाकिस्तानी लोग थल सेनाध्यक्ष मनोज पांडे की तारीफ़ करते नहीं थक रहे, यानी भारतीय सेनाध्यक्ष को पाकिस्तान में जहाँ तालियाँ मिल रही हैं, वहीं उनके अपने सेनाध्यक्ष जनरल कमर जावेद बाजवा को गाली मिल रही है। पाकिस्तानी जनरल बाजवा शीघ्र ही सेवानिवृत्त होने वाले हैं। उनकी जगह पाकिस्तान नए सेनाध्यक्ष की नियुक्ति करने जा रहा है। आइए आपको बताते हैं कि भारतीय सेनाध्यक्ष की पाकिस्तान में वाहवाही क्यों हो रही है। दरअसल पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान और उनकी पार्टी ने इन दिनों अपने मुल्क में प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ के खिलाफ मोर्चा खोल रखा है। करीब एक महीने पहले जब इमरान खान को पंजाब प्रांत के वजीराबाद में एक रैली के दौरान गोली मारी गई थी, तब उन्होंने पाकिस्तान के प्रधानमंत्री और गृह मंत्री समेत सेना के एक अधिकारी पर भी षड्यंत्र में शामिल होने का आरोप लगाया था। इसकी वजह थी कि सेना का एक बड़ा धड़ा शहबाज शरीफ के पक्ष में है और दूसरा इमरान के। इसलिए इमरान खान नहीं चाहते थे कि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री अपनी पसंद के व्यक्ति को देश का अगला सेनाध्यक्ष बनाए। इसे लेकर इमरान की पार्टी पीटीआई और सरकार के बीच संघर्ष चल रहा है। इसी कड़ी में इमरान खान की पार्टी के एक वरिष्ठ नेता आज़म खान स्वाति ने जनरल कमर जावेद बाजवा को निशाने पर लिया और भारतीय सेनाध्यक्ष की जमकर तारीफ़ की। ऐसे हुई भारतीय सेनाध्यक्ष की तारीफ़। इमरान खान की पार्टी के नेता आज़म खान स्वाति ने कहा है कि एक तरफ़ भारत के सेनाध्यक्ष जनरल मनोज पांडे हैं, जिनकी कुल संपत्ति सिर्फ़ उनतीस लाख के करीब है, और एक तरफ़ हमारे सेनाध्यक्ष कमर जावेद बाजवा हैं, जिनके पास अकूत संपत्ति है। बाजवा बताए कि उनके पास इतनी अधिक संपत्ति कहाँ से आई। पाकिस्तान द्वारा जारी विभिन्न आंकड़ों में बताया गया है कि वर्ष 2013 से 21 के दौरान जनरल बाजवा की संपत्ति में बेतहाशा वृद्धि हुई है। उनकी कुल संपत्ति 12.7 अरब से भी अधिक बताई गई जा रही है। जनरल बाजवा पर पाकिस्तानी कौम को लूटकर अपनी संपत्ति बढ़ाने का आरोप लगाया जा रहा है, जबकि भारतीय सेनाध्यक्ष जनरल मनोज पांडे को ईमानदारी की मिसाल बताया जा रहा है। हालाँकि भारतीय सेनाध्यक्ष की तारीफ़ करने के आरोप में इमरान खान की पार्टी के नेता आज़म खान स्वाति को गिरफ़्तार भी कर लिया गया है।
इमरान खान भी कई बार विदेश मंत्री एस जयशंकर और पीएम मोदी की कर चुके हैं तारीफ। ऐसा पहली बार नहीं है जब पाकिस्तान में भारत की तारीफ हो रही है। भारतीय सेनाध्यक्ष जनरल मनोज पांडे की तारीफ से पहले विदेश मंत्री एस जयशंकर और पीएम मोदी की तारीफ में भी कसीदे पढ़े जा चुके हैं। पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री ने अमेरिका और पश्चिमी देशों के सामने अपनी स्वतंत्र विदेश नीति रखने के लिए पीएम मोदी की तारीफ की थी। इमरान खान ने कहा था कि पीएम मोदी किसी के सामने नहीं झुकते, वह जो चाहते हैं वही करते और कहते हैं। अगर अमेरिका की हिम्मत है तो भारत के पीएम मोदी को झुका कर दिखाए। इसके अलावा यूक्रेन युद्ध मामले में रूस की निंदा नहीं करने और उससे तेल खरीदने के अपने रुख पर कायम रहने के लिए इमरान खान ने भारत के विदेश मंत्री की भी तारीफ की थी। उन्होंने कहा था कि अमेरिका और पश्चिम देशों में जब भारत पर रूस से तेल नहीं खरीदने के लिए दबाव डाला तो उनके विदेश मंत्री एस जयशंकर ने साफ कह दिया कि आप नहीं बल्कि भारत तय करेगा कि उसे किससे क्या खरीदना है या नहीं खरीदना है। हम अपने देश के लोगों को सस्ता ईंधन देने के लिए प्रतिबद्ध हैं। जहां से हमें किफ़ायती मिलेगा हम वहीं से खरीदेंगे। बने रहे हमारे साथ Radio Hindustan पर। सबको सिखाएं, पेड़ लगाएं, सबको सिखाएं, जल बचाएं।